धर्म स्थल के नियम। दूसरों से उचित दूरी रखें और किसी के आगे न खड़े हो। मंदिर में दर्शन और प्रार्थना के लिए जाए तो आसपास वाले लोगों से थोड़ी दूरी बनाकर रखनी चाहिए। मंदिर में दूसरों के स्पर्श से बचना चाहिए। ऐसा करने पर पूजा से आपको और दूसरों का ध्यान नहीं हटेगा। मंदिर में दर्शन के दौरान किसी के आगे नहीं खड़ा होना चाहिए, ना ही किसी के आगे की तरफ से निकलना चाहिए, इसका दोष लगता है। काले कपड़ों से बचना। मंदिर सकारात्मक ऊर्जा का केंद्र होते हैं, जहां मानसिक शांति मिलती है। काला रंग नकारात्मकता पैदा करता है, इसलिए किसी भी मंदिर में जाते वक्त काले कपड़े नहीं पहनने चाहिए। मंदिर जाते समय सफ़ेद, पीले और हल्के रंग के कपड़े पहनने चाहिए। गहरे नीले रंग के कपड़ों से भी बचना चाहिए। तेज आवाज़ में बोलने और हंसने से बचें। मंदिर में भूल से भी आपस में हंसी मजाक ना करें। धर्म स्थल पर मन को एकाग्र रखना चाहिए। तेज आवाज़ में बोलना भी ठीक नहीं है। ऐसा करने से दूसरों का ध्यान पूजा से हट जाता है, जिससे दोष भी लगता है। फोटोग्राफी और मनोरंजन से बचना। मंदिर में फोटोग्राफी और किसी भी तरह का मनोरंजन नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से धर्म स्थल की गरिमा और लोगों की श्रद्धा प्रभावित होती है। मानसिक शांति और अपनी गलतियों को सुधारने के लिए लोग मंदिरों में जाते हैं, इसलिए इन चीज़ों से बचना चाहिए। उल्टी परिक्रमा ना करें। कुछ लोग अज्ञानता के कारण उल्टी परिक्रमा कर लेते हैं। हमेशा परिक्रमा उल्टे हाथ की तरफ से शुरू करके सीधे हाथ की ओर ख़त्म करनी चाहिए। इसके अलावा शिवलिंग की आधी परिक्रमा करनी चाहिए। बेल्ट पहनकर ना जाए। मंदिर में कभी बेल्ट पहनकर या चमड़े की चीज़ें नहीं ले जाना चाहिए। चमड़े को अशुद्ध माना गया है, ऐसा करने से पाप लगता है। मूर्ति के सामने न खड़े रहे। देवी देवताओं की मूर्ति के सामने खड़ा होना गलत है, क्योंकि भगवान की मूर्ति से निकलने वाली तेज ऊर्जा मानव शरीर सहन नहीं कर पाता।